नॉर्बर डिस्ट्रिबुशन की स्क्रीन आगे आप लोगों की साब में ठीक है तो यह हमारी continuous probability distribution है इसका मतलब है कि जिन चीजों से quantities या variables से मुतालिक यह distribution होगी continuous variable होगे continuous variable कैसा variable होता है जो किसी given range में कोई भी value उसकी possible हो सकती है जिसे for example लोगों की height है अब आपको बता लोगों की height है let's say between 2 feet और 8 feet इसके दरम्यार इसकी कोई भी value possible हो सकती है 5.16 भी हो सकती है 6.2 भी हो सकती है 6.25 भी हो सकती है तो यह जो आपके variable है यह continuous variable है तो अब इन से मुतालिक हमारी यह continuous probability distribution है normal distribution है तो normal distribution सबसे ज़्यादा important जो continuous distribution है वो normal distribution है क्योंकि daily life में हम बहुत सारे variables जो है उनकी distribution normal distribution होती है तो यह most frequent होती है हमारी daily life में अब इसकी जैसे examples है जैसे लोगों की height है तो height of persons जो है वो normally distributed होती है लोगों का weight होता है weight of people जो है वो भी normal distribution रखता है इसना लोगों की income है तो income भी जो है वो है continuous variable है continuous random variable है उसकी distribution भी normal distribution होती है जो लोगों की जहानत है IQ है वो भी continuous random variable है इसकी distribution भी normal distribution होती है तो यह कुछ normal distribution की real life में examples है ठीक है तो जो नॉर्मर डिस्ट्रिबूशन है उसकी शेप किस तरह की होती है तो ये शेप आपके सामने है नॉर्मर डिस्ट्रिबूशन की जो शेप है वो symmetrical है बैल शेप है घंटी की तरह इसकी जो है वो शेप है यह आपके सामने यह आपके सामने नॉर्मल डिस्टिबुशन की शेप नजर आ लिए ने आपको तो यह जो बैल शेप जो आपके पास कर वह है यह नॉर्मल डिस्टिबुशन का गिराफ है तो इसके नॉर्मल डिस्टिबुशन को bell shaped distribution भी कहते हैं बास उखाद, तो अब यह जो आपके बस bell shaped करने इसमें क्या property है, जो पहली property जो सबसे obvious आपके सामने है, वो क्या है कि यह आपके पास symmetric है, खिक है, बिल्कुल इसकी जो दोनों पार्ट से वो एक जैसे है, right और left, तो अब जैसे अगर, for example, हम x-axis के उपर distribution है, height की, इसमें क्या properties है, left hand side पर आपके पास ही जो tail नजर आ रही है, black teller में, यहाँ पर height बहुत small है, और क्यूंकि इसकी जो frequency, अगर आप देखने हैं, जो probability है, वो बहुत कम है, तो इस वजह से यह less frequent है, इसकी probability जो है, और low है, ठीक है, समझ में आगई बात, जो left tail में, आपके पास है, very small heights है, वो, they are less frequent और उनकी जो probability है, वो low है, इसी तरह अगर आप right hand side पर जाएं, जो tail है, आपके पास, यहाँ पर जो height की values हैं, वो जादा है, वो very large heights है, लेकिन इनकी frequency भी low है, यह भी less frequent है, इसकी probability भी low है, तो आम तोर पर लोगों की जो height है, उसकी distribution में क् के ऐसे अफराज जिनकी height बहुत कम हो, और ऐसे अफराज जिनकी height बहुत जादा हो, दोनों less frequent होते हैं, less probable होते हैं, उनकी probabilities कम होती है, यह जो beach का portion है, red color में, इसमें आप देख रहे हैं, जादा दर data है, जादा height है, तो most of the heights are intermediate है, जादा लोगों की जो heights होती है, ना तो ब very small values हैं, या very high values हैं, वो less frequent हैं, और जो जादातर values हैं, जो most frequent values हैं, आपके पास वो intermediate values हैं, तो इसके यह bell shaped curve आपके पास बन रहा है, तो अब इसका दर देखेंगे, जो normal distribution है, इसमें आप, जो कौन-कौन से इसके अदर खास बात हैं, जो आपको याद रखनी है, यह centered about mean है, तो इसका जो mean है, वो इसके बिल्कुल central value है, यह जो दिखाईवी आपके पास यह mean है, बिल्कुल center में, और यह symmetrical about mean है, mean के about यह symmetrical है, और इसका जो spread होता है, वो depend करता है, इसके standard deviation sigma पर, mean को हम mu से denote करते हैं, और standard deviation को हम sigma से denote करते हैं, तो यह इसके अदर जो है तीन properties हैं, मैं मैंने दिखाईवाब आपको जैसे यह कोई भी आपके पास normal distribution की shape है, bell shape curve है आपके पास, इसका mean हो बिल्कुल center में है, और यह जो इसका spread है, mean के about data कितना फैलावा होगा, यह depend करता है, इसके standard deviation के होगा, ठीक है, तो हम किसी भी normal distribution को capital N से denote करते हैं, capital N का मतलब है any normal distribution, और इ चीज़े important है, एक तो उसका mean है आपके पास, एक उसका आपके पास, hello, share हो रही है screen यह नहीं हो रही, screen नजल आए अच्छा, अगर किसी को, देखें, अगर कोई अवाज की problem हो या share screen नहीं हो रही, तो आप मुझे, मतलब, चैट के तो बता दें, बास बद मेरी तरफ से भी net पे problem हो सकती, आपकी तरफ से भी हो सकती, तो जो कोई भी normal distribution आपके पास होगी, उसको capital N से denote करेंगे, उसके दो चीज़े important है, उसका mean है, जो bracket में बता रहूं है, दो variables, mu का मतलब है उसका mean, sigma का मतलब है उसका ascended deviation, तो यह किसी भी normal distribution को लिखने का तरीका है, तो अब कितनी normal distributions possible है, वो depend करता है उसके mean और standard deviation की values पर, तो जबित में और standard deviation की infinite values पॉसिबल हो सकती हैं, तो इस तरफ, we have infinite number of normal distributions, तो normal distributions infinite है, बतब fifties नहीं है, hundred नहीं, उससे भी जादा है, one thousand नहीं, उससे भी जादा है, one billion नहीं, उससे भी जादा है, infinite है, तो अब जाहर बता है हमारे पास infinite number of normal distribution हो या बहुत जादा हो हर एक को बारी बारी अगर हम डील तरहें तो इसको बहुत टाइम लगेगा हमारी lifetime इतनी नहीं है तो फिर जावेद आल्लाद आले ने फिर उसके रहे असानी की विए पताब एकी standard normal distribution हम आगे पढ़ेंगे तो हमारे पास infinite normal distribution है जिन में mu की value, mean की value और sigma standard deviation की values different होती है जैसे यह picture में हमें आपको दिखा रहा हूँ कि यह सब normal distribution है सब की bell shaped है लेकिन इसमें spread और mean का फार्क है standard value sigma और mu का फार्क है तो इस वाज़ा से इनकी shape जो है वो different है सब की bell shaped है लेकिन bell shape भी different types की possible है तो इसला different types की आपके आपके पास normal distribution है जिन अब हम इतनी सारी तो study नहीं करते हैं हमने एक को standard बना लिया जिसे दुनिया में जो currency है वो standard currency हमने डॉलर बना लिये कि जो भी है वो एक की currency के अदर अपनी खरीदारी कर ले उसमें deal कर ले तो वो आसानी हो जाती है उसमें इसी तरह यहां में तो situation और ज्यादा घंपीर है तो जो obvious choice है जो सबसे आसान values है जिनको calculation में इस्तवाल करना सबसे आसान है वो क्या है कि mean आपके पास 0 हो और standard deviation आपके पास 1 हो mean आपके पास 0 हो और standard deviation 1 हो तो एक ऐसी normal distribution जिसका mean mean 0 हो और standard deviation sigma 1 हो उसको हम कहते है वो standard normal distribution है यह values सबसे आसान है calculation में use करने के लिए तो इसले हम mean values को जो है वो यूज करते हैं तो एक ऐसी normal distribution जिसका mean 0 हो और उसका standard deviation 1 हो उसको हम कहते हैं वो standard normal distribution है तो इसको किसी भी normal distribution से अलग करने के लिए फर्ग करने के लिए कि हम इसे देखता ही पैचाच जाए हम इसको end के बजाए हम इसको capital Z से जो है वो denote करते है इसक्रीन नजर आ रही है आप लोगों को इसक्रीन नजर आ रही है आपको तो एक ऐसी standard normal distribution जिसका mean mu 0 हो और standard deviation sigma 1 हो वो हमारा standard है वो standard normal distribution है तो इसको हम capital Z से denote करते हैं तो इसमें जो end 0,1 का मतब है standard normal distribution z एक ऐसी normal distribution है जिसका mean 0 है और जिसका standard deviation जो है 1 तो अब इसकी भी जो shape है वो bell shaped ही होगी तो आप इसकी जो central value है वो mean वो 0 है तो आप 0 के right hand side पर आपको बता है positive values होगी 1,2,3 और 0 के left hand side पर negative values होगी minus 1, minus 2, minus 3 तो यह हमारी एक standard normal distribution का curve है जिसको हम Z से denote करते हैं इसका mu 0 होता है जो table हमें given होता है वो standard normal distribution का given होता है तो इसकी यह सबसे ज़्यादा important है आप हम इसको पढ़ते हैं तो कोई भी आपके बास continuous distribution होगी तो उसमें उसके curve के नीचे जो area है वो probability के बराबर है तो यह simple सी चीज़ आपने या रखनी है कि for continuous distribution probability is equal to area तो probability और area एक ही चीज़ है probability is equal to area under the curve तो हम probability को found करेंगे by finding area तो अगर हम area find out कर ले तो यह हमारी required probability होगी तो अब area is probability है तो अब इसलिए हम जो हमारे पास अच्छा एक और चीज़ इसके अंदर है कि आपको बताए कि कोई भी आपके पास probability distribution हो तो उनकी तबाम probability values का sum हमेशा बाल होता है तो यहाँ जो total number of area होगा वो represent करेगा total number of sum of all probabilities को तो which is always equal to 1 so total area under any normal curve is always 1 which is equal to sum of all probabilities which is always 1 तो यह आपको या रखना है कि कोई भी continuous distribution हो आगे हम जैसे और पढ़ेगी जरूरी नहीं कि नॉर्मल ही हो आगे और भी होगी tie square है f distribution है तो कोई भी continuous distribution है तो उसमें जो total area होगा वो हमेशा 1 होगा तो अब क्योंकि हमारे पर जो normal distribution है आपको बता है कि यह symmetrical about mean है तो इसका mean जो central value है वो total area जो के 1 है उसको दो equal parts में दो equal half में divide करेगा जिसमें हर half का area 0.5 होगा इसका मतना में कि यह जो आपके पास यह जो मैंने standard normal distribution दिखाए इसको Z distribution भी कहते हैं यह Z curve है तो यह central value बीच पे 0 है तो उसके right hand side पर यह जो red color में मैं आपको area दिखा रहा हूँ यह area 0.5 है और इसके left hand side पर जो के blue area में आपको शो कर रहा हूँ तो यह area भी 0.5 है तो total area इसके इंदर जो है वो 1 है यहां तक समझ गए आप बात अच्छा तो अब आज आई है अब जो आपको इसमें आपको फार्मूला यूज नहीं करेंगा आप इसमें टेबिल यूज करके area निकारेंगे जो के probability है तो आप टेबिल के मदद से probability निकारेंगे तो आप जिसे we find area from standard normal table अब यह आपको टेबिल दिया हूँ तो इस table के अं वो 0 और इसके right hand side पर कोई भी positive value है उसके दर्मियान जो portion है हम उसका area आपको इस table में हमेशा देगे तो यह table हमने इस तरह बनाया है कि इसमें 0 और 0 के right hand side पर जो positive value या रहें positive value हमेशा 0 के right hand side पर होगी तो 0 जो के mean है और उसके right hand side पर कोई भी positive value है उसके दर्मियान यह जो portion है इस portion की probability या area जो है हम table में हमें given होगा याने table सामें ये पता चलेगा कि अगर standard normal variable z between zero and any positive value है let's say जिसे इसमें दिखाएवाँ कि अगर standard normal variable z between 0 and 2.24 है तो उसकी probability क्या है याने ये area इस portion का area क्या है अब ये area जो है इसके इसके इना calculate करके दिखाएवाँ आपको समझारे के लिए कि अगर हमें ये portion का area चाहिए जिसमें right hand side पे positive value 2.24 है तो इसमें 2 point point के बाद जो 2 है वो पहला decimal place है और point के बाद जो 4 है वो second decimal place है तो इसके अना हम 2 decimal place आपको देते हैं first और second वो table के अंदर given होते हैं तो जैसे अगर हम z की value 2.24 है तो अगर हम table में जाए तो हम इसमें देखने हैं ये left hand side पे z की value उसका column है point zero से start हो रहा है फिर point one इसके अंदर देखें हम ये red box के अंदर मेरे पास ये value है 2.2 तो इसमें मुझे 2.2 मिल गया है और उपर ये जो आपके पास z के साथ ही row given है इस row के अंदर second decimal place आपको given है वो इसके अंदर आप add कर लेंगे तो आपको total value मिलेगी जैसे 2.2 में ये point zero zero add करेंगे तो actually 2.20 होगा point zero one add करेंगे तो ये 2.21 होगा इसी तरह ये 2.22 वाला column है 2.23 वाला column है ये जो point zero three है इसको 2.2 में add करेंगे तो ये 2.23 हो जाएगा क्योंकि हमें z की value given है 2.24 तो यहां से हमें red box में मिलनी z की value 2.2 और उपर ये जो value इसमें हमें देखना 0.04 ताके जब हमें दोनों को add करें तो ये it becomes 2.24 तो ये इस तरह हमें z की value 2.2 और यहां पर 0.04 मिल गए 2.24 अब इन दोनों के intersection पर ये probability की या area की value लिखी है तो देखें कि आपके पास value क्या है ये 2.2 के against और 0.04 के नीचे ये आपके पास value 0.4875 सब के समझ में आगे ने value हमें किस तरह find out किये अच्छा जेट की value क्या थी 2.24 तो अब जेट के नीचे column में हमने कौन सी value तलाश करनी है 2.2 ये आगे 2.2 red color में अच्छा उपर हमें second decimal place में कौन सी value तलाश करनी है 0.04 ताके ये बन जाए 2.24 ठीक है ये 2.2 के against अगर आप इस row में जाए और 0.04 के column के नीचे आप row में आए तो आप देखें इनके intersection पे जहां पर ये मिल रहे है इनके intersection पे value क्या है 0.4875 तो ये हमारी required probability है यादि ये जो portion है के z is between 0 and 2.24 तो इसकी probability 0.4875 है सही है? समझ गया आप? या किसी को अच्छा एक और example इसमें देख लेते हैं let's say z के और हम positive value लेते हैं let's say 1.67 1.67 ये मैं value खुद दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए तो अगर z between 0 and 1.67 हो तो इसकी probability क्या होगी? अब याद रहे हैं आपके बाद z के value 1.67 है तो अब ये z के नीचे जाते हैं इसमें कौन सी value हमें मिलेगी 1.6 तो ये आगे 1.6 अच्छा और 0.07 के खौले में अगर हम जाएं तो ये देखें ये 1.6 की रो में आप जाएं और ये उपर आपके पास 0.07 है तो ये 1.67 के against आप मुझे बताएगे value क्या 0.4525 सही है? समझ गया है? तो standard normal table को पढ़ना सीख गया आप किस तरह पढ़ें गया? इसमें किसी को कोई problem तो नहीं है? जी? अब आजए? अब आजए हम अब कुछ जी? तो ये एक calculator से हो सकती लिए? मतलब अब अब टेबल से ना ये को नहीं calculator calculator से नहीं हो सकती है हमकोच calculator ऐसे होते हैं जिन में ये टेबल जो है already store होता है scientific calculator तो तमाम calculator में store नहीं होता तो मेरे खाएज से generally calculator से आप नहीं कर सकते हैं Generally आप calculator से नहीं कर सकते हैं graphical calculator से कर सकते हैं तो अब इसमें आजए हम कुछ अब मैं आपको बताता हूँ या आप standard normal table को किस तरह इस्तेवाल करके आप probabilities find out करेंगे तो अब इसके मैं examples आपको बता रहा हूँ यह अच्छी तरह आप समझ लें तो इसका इससे मतालिक जिसका की भी question ने वह आप कर लेंगे तो अब इसमें जिससे अब आपके पास probabilities कि किसी भी टाइप की हो सकती है greater than, less than, between तो अब मैं आपको यह सारी बता रहा हूँ एक है करके आप सबसे पहले जिसे ग्रेटर देन का मतलब यह होता है greater than आपके कहां पर पढ़ेगा right hand side पर या left hand side पर right hand side कर तो greater than का मतलब है आपने area बालू करना विच इस तूदी राइट सही है और left hand side का मतलब है आपने area बालू करना विच इस तूदी लेफट तो अब आजे यह अब how to use अब यह मैं आपके पास बता रहा हूँ आपको examples how to use standard normal table z table to find probabilities example 1 है तो find the probability P that z is greater than 1.23 अगर z की value greater than 1.23 है तो आप इस की probability बताईए तो यह probability अब सबसे पहला आप एक rough tag आप बना लिए यह z distribution आपको बताए बैल shaped curve है इसके center में z 0 है यह positive value है तो 0 के right hand side पर है यह z की value मैंने दिखा दिए 1.23 अब क्योंकि हम greater than में interested हैं तो उसनों पर यह area to the right होगा यह मैंने blue color से आपको यह area दिखा दिए यह आपके required probability है कि z is greater than 1.23 तो अभी जो blue color वाला portion है इसका area यह probability हम table से किस्ता नितालेंगे तो या रखें टेविल जो है आपके पास उसमें हमेशा आपको between 0 on any positive value probability given है याने table में आपको यह red portion given है table में आपको given है from the table table में आपको given है कि z is between 0 and 1.23 तो इस portion का area क्या होगा तो अब हम इस table से निकालते हैं यह 1.23 आपके पास तो अब या टेविल साहब ज़रा मुझे पढ़के बताए साहिए तो अब देखें हमने table से यह हमने probability मालूम कर लिए 0.3907 लेकिर हमने जो probability निकालनी है brew portion के निकालनी है required area तो अब यह हम किसना निकाले हमें पता है यह जो z के सीधे हाथ पर यह जो पूरा portion है यह पूरा इसकी probability क्या होती है 0.5 होती है न याने यह red plus blue यह total probability आपके पास कितने होगी 0.5 और हमें चाहिए below की तो यह किसना मालूम कर रहे है जो total red plus blue आने 0.5 है इसमें से जो red वाला portion है इसकी probability आप minus कर दें तो यह आपको blue portion की probability या area मिल जाएगा तो यह इस तार हमने इसको कर लिया यह example 1 हो गई कि अगर को positive value है और z is greater than some positive value तो यह probability किसका आप find out करेंगे आप सबसे पहले rough dagger हम बना देंगे आपको idea हो जाएगा अब आज ही यह example 2 है अब जिससे कोई अब मैं कोई negative value लेता हूँ उसके left hand side पर मैं probability निकालता हूँ अब यह के find the probability that z is less than minus 1.23 तो सबसे पहले आपने एक rough diagram बना दी है यह z 0 है negative value है तो यह left पर है minus 1.23 तो हमें यह जो left का मताब है कि यह इस value के less than का मताब है इस value के left पर probability य area है तो मैंने green color से दिखाया है कि अब z is equal to minus 1.23 के left पर यह जो green portion है यह आपके required probability है तो इस value के left hand side इस value के left hand side इस value के right hand side पर यह में पास blue portion है तो अब क्यूंकि मेरे पास यह symmetrical shape है तो जो area green portion का होगा वही area blue portion का होगा यह दोनों these two are equal blue portion और green portion यह दोनों areas equal होगे यह बात समझ में आरी न आपके क्यों equal होगे क्योंकि यह symmetrical है यह सेव होगा जी अच्छा एक्जाम में नंबर टू में आपको कौन सी probability निकारनी के z is less than minus 1.23 तो सबसे पहले तो आप इसको value के left पर जो portion है वो निकाल नहीं तो अब आपके पास आपने सबसे पहले दिखाते है required probability क्या है यह green portion से मैंने शो किया यह green portion जो है यह area मुझे find out करना है सही है अच्छा अब क्यूंकि आपके पार table में 0 के right hand side पर जो values है वो गिवन है तो इसलिए आप negative value को से पहले आप positive value जो है उसको consider करें यह जो z की value given ती minus 1.23 इसमें से minus अगर आप हटा दे तो यह बन जाएगी 1.23 तो इसको अगर आप plot करें तो यह 0 के right hand side पर यह मैंने plot कर लिए इसके right hand side पर जो blue portion है इसका area वो ही होगा जो इस green portion का है तो यह important चीज़ है यहां रखे because of symmetry z is less than minus 1.23 तो इसका जो portion है जे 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 बताएगे अगर ग्राफ का अजर को एगी negative देंगे वो हमेशा होगा positively आप लोगो उसको शोगर कि फिरा प्रूपर पर दिखा जे हाँ इस ऐसा ही है कि मैं इसलिए जी से दिखाना हुए because of symmetry z is less than minus 1.23 इसके probability is equal to just आपने z is greater than 1.23 याना आप negative को positive बना देंगे और less than को greater than बना देंगे तो यह जो है less than वाला यह green portion है greater than वाला blue portion है तो यह दोरो probabilities यह दोरो area same है तो अब फिर इसको निखालने का वो ही तरीका होग तो अब इसमें देखें आप पहले तो table से आपको concept probability मिलेगी यह red portion की between 0 and 1.23 यह उसी तरीके से आपने table से find out कर लिया 0.3907 तो अब आपको होता है red plus blue 0.5 है इसमें से blue चाहिए तो 0.5 में से minus करते हैं बिलकुल उसी तरह क्या है जिस तरह example 1 में क्या है समझना आ गई बाद hello sir 5 minutes ने हम उपको negative और positive में तरह रख निये बस change करना है negative और positive और positive और negative को उसी तरह positive बना देगे तो वो बिल्कुल उसी तरह solve हो जाएगी जिस तरह example बने sir मुझे बात होता कि यह जो भी आपने question दीया हुआ है कि यह question में आपने positive और नेगिटिव को एक brincरे तो चाहिए अब आज ही है अब एक्जाम्पिल 3 आजाए अच्छा अब एक्जाम्पिल 3 में ये लेस देन टाइप ही कि मैं मालूम कर रहा हूं लेकिन ये अब पॉजिटिव वैलों के लेस देन टाइप है तो एक्जाम्पिल 3 में पुर्बैबिटी पी निकालें कि Z is less than 1.23 या रहें Z का मतलब है standard orbit distribution तो अगर Z less than 1.23 है तो इसकी probability क्या होगा तो सबसे पहला आप इसके graph diagram बना ले सेंटर पर या रहें 0 है 1.23 positive है तो ये 0 के right hand side पर है तो अब less than का मतलब क्या होगा जो area to the left होगा तो ये मैंने blue portion से दिखाते हैं कि Z is less than 1.23 है तो ये जो पूरा blue portion है आपके पास ये हमारी required probability है अब इसको हम किस्ता है निकालते हैं तो देखें table से मुझे कौन से probability मिलेगी between 0 and 1.23 सही है या जो portion आपको दिया हुआ है ये जो नारेंजी रंग का portion आपके पास है ये अपने table से निकाल दिया कि Z is between 0 and 1.23 तो इसकी probability 0.3907 है अब मुझे बताई ये आप figure देख रहे हैं कि जो blue portion है इसकी probability किसना निखा ले देखें ये जो एक तो 0 से 1.23 तक ये पोर्शा ने ये अपने table से निकाल लिया 0.3907 इसमें 0.5 तो निकालने की जरुवत नहीं है इसमें 0.5 एड करेंगे इस probability में देखें ये जो 0 के left पर portion है इसकी probability कितनी है 0.5 है ना ये तो आपको बताएंगे total area 1 था तो mean उसको 2 equal parts में divide कर रहा है तो ये वाला जो पोर्शा ने 0 के left पर ये 0.5 है उन्हीं जो between portion ने 0 and 1.23 ये table से निकाल लिया ये 0.3907 है थो हम क्या करें 0.5 में add करतें इसको तो ये required probability आ जाएगी समझ में आरी बग? सही है? के लिए आ रहे? जे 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 पूछिए अच्छा, z is less than 1.23 तो इसके probability क्या होगी? सबसे पहले आप rough डियाग्राफ बना के देख ले कौन सा portion है तो ये z 1.23 0 के right पर है और इसके left पर है जो पूरा blue portion है ये आपने इसका array निकालना है ये आपकी required probability है तो अब हम तो table से निकालेंगे वो between 0 and 1.23 निकालेंगे तो ये table से हमने उसी तरीके से find out दे लिया 0.3907 ठीक है? अच्छा, अब 0 के left पर ही जो portion है ये 0.5 है तो हमने जो total हमारे पास जो probability है इसके अदर ये 0.5 वाला portion में शामिल है और इसके लावा ये जो आप भी हमने table से निकाला between 0 and 1.23 ये portion में शामि है तो ये 0.5 के अंदर हमने ये 0.3907 एक कर दिया तो ये हमारे पास required probability आगे समझे आगी बात आपके? सही है? समझ गए आप लोग? जी सब्सक्राइब है तो मैं फिर आगे बढ़ू?